नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel competition preparation पे। I hope आप सारे बहुत अच्छे होंगे और CGL Tier 2 के लिए अच्छे से तैयारी भी कर रहे होंगे। आप लोगों के मन में तमाम तरह के डाउट थे आपके CGL Tier 2 exam से रिलेटेड। SSC ने इसी वजह से आज नोटिस निकाल दिया कि भैया परेशान ना हो, ऐसा ऐसा एग्जाम होने वाला है, इस तरह से एग्जाम होगा, मॉड्यूल 1 ऐसे होगा, फिर मॉड्यूल 2 होगा, फिर इतना टाइम मिलेगा, फिर उसके बाद, अ, कंप्यूटर होगा। कुछ लोग ये कंफ्यूज हो रहे हैं सीपीटी है या नहीं है, और मतलब कि कुछ लोग वर्ड और एक्सेल को लेके कंफ्यूज हो रहे हैं क्योंकि नोटिस में एम-, मतलब एम्बिगुअस सा है, ऐसे क्लियर नहीं रखा है। तो इस पर भी बात कर लेंगे और जो नोटिस निकाला उसमें डिटेल में क्या बात करी उस पर भी बात कर लेंगे, ठीक है। तो सारी चीज़ों पे बात करें, पहले हम नोटिस पे आ जाते हैं और नोटिस में देख लेते हैं क्या क्या उन्होंने लिखा है।
ये है नोटिस जो SSC ने निकाला, आप देख सकते हैं, भारत सरकार, कर्मचारी चयन आयोग वगैरह वगैरह। इंपॉर्टेंट नोटिस रिगार्डिंग आपके CGL Tier 2 exam को इन्होंने लिखा गया। Paper 1 will be conducted in 2 sessions, यानी आपका मेंस का जो एग्जाम होगा paper 1 of tier 2 exam, ठीक है, पेपर 1 दो सेशन में होगा। कौन कौन से सेशन? सेशन 1 को 3 सेक्शन में डिवाइड करा, यानी सेशन 1 पहले 2 पार्ट में डिवाइड करा, ये आपका मेंस है, इसको 2 पार्ट में डिवाइड करा, सेशन 1 और सेशन 2। अब सेशन 1 के फिर 3 पार्ट कर दिए, ठीक है। तो सेशन 1 की बात करेगी, कहा गया सेशन 1 में मॉड्यूल 1 जो होगा उसमें मैथमेटिक्स, मॉड्यूल 2 में रीजनिंग और जनरल इंटेलिजेंस आएंगे। इसके लिए आपको 1 घंटे मिलेंगे, यानी सेक्शन 1 में आपके 2 मॉड्यूल हैं, कौन कौन से? एक मॉड्यूल 1 में मैथमेटिक्स आएगा और मॉड्यूल 2 में रीजनिंग आएगा, यानी आपका पहला 1 घंटा मैथमेटिक्स और रीजनिंग के लिए 30-30 प्रश्नों के लिए होगा। क्लियर हो गया। उसके बाद इन्होंने लिखा on completion of 1 hour this section will be automatically closed. खत्म हो गया, पहला सेक्शन आपका हो गया, मैथमेटिक्स और रीजनिंग वाला प्रश्न हो गया, 60 प्रश्न 60 मिनट। उसके बाद सेक्शन 2 स्टार्ट होगा। सेक्शन 2 में इन्होंने कहा after completion of section 1 2 modules of section 2, यानी कि सेक्शन 1 कंप्लीट होने के बाद सेक्शन 2 के दोनों मॉड्यूल यानी इंग्लिश और जो जीके आना है उसका स्टार्ट होगा। उसके लिए भी 1 घंटे दिया जाएगा, उसके बाद वो अपने आप क्लोज हो जाएगा। 1 घंटे जैसे पूरे होंगे वो अपने आप सेक्शन क्लोज हो जाएगा। यानी पहले सेक्शन 1 स्टार्ट होगा जिसमें मैथमेटिक्स और रीजनिंग आपने दी, 1 घंटे ये चला। उसके बाद आपका स्टार्ट होगा, हो सकता है एक आध दो मिनट 5 मिनट का टाइम दे, उसके बाद आपका सेक्शन 2 स्टार्ट हो जाएगा, हो सकता है एक भी मिनट का टाइम ना दे, आप रेडी रहें। तो सेक्शन 2 आपका 1 घंटे का फिर होगा, 1 घंटे का फिर आपका इसमें पूछा जाएगा इंग्लिश और इंग्लिश और जीके, ये जैसे 1 घंटे पूरे होंगे ये भी खत्म हो जाएगा। उसके बाद सेक्शन 3 शुरू होगा। सेक्शन 3 में 2 मॉड्यूल होंगे। सेक्शन 3 में मॉड्यूल 1 जो होगा वो आपको पता है कंप्यूटर होगा, कंप्यूटर मैंडेटरी है सारी पोस्ट के लिए, सबको देना है, तो ये इसमें कंफ्यूज ना हो। Will commence immediately after completion of section, मतलब कि ऐसा नहीं कि टाइम मिलेगा 1 घंटे का आराम कर लो, आप न, आपका सेक्शन 1 सेक्शन 2 कंप्लीट हुआ एक एक घंटे यानी 2 घंटे हो गए, उसके बाद आपका स्टार्ट हो जाएगा कौन सा, सेक्शन 3 यानी कंप्यूटर। कंप्यूटर खत्म हुआ, कंप्यूटर के बाद क्या होगा, 15 मिनट का आपका कंप्यूटर होगा, कंप्यूटर के बाद आपका सेक्शन 3 शुरू हो जाएगा, ठीक है। देखो पहले क्या कहा, कंप्यूटर हो गया, कंप्यूटर के बाद after completion of section 2, ठीक है, and will be duration of 15 minute on completion of module 1 of section 3 session 1 will come to an end, यानी ये सब आपका हो गया।
आपका ये खत्म हो गया, यानी सेशन 1 खत्म, ठीक है। आपका पहले 1 घंटे का मैथमेटिक्स रीजनिंग हुआ, 1 घंटे का इंग्लिश और जीके हुआ, फिर 15 मिनट का आपका कंप्यूटर हो गया, उसके बाद ये खत्म। कंप्यूटर सबके लिए मैंडेटरी, ये भी लिख दिया। After the completion of session 1 the candidates will get a break for re registration of session 2, यानी सेशन 1 खत्म हो गया, सेशन 1 के बाद आपको री रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। जैसे आप रजिस्ट्रेशन सेशन 1 के लिए करते हो, जैसे आपने प्री के लिए करा होगा, वैसे सेम चीज़ आप फिर से करोगे। जैसे आप जाओगे मेंस में पहले एक बार रजिस्ट्रेशन करोगे, दोबारा फिर रजिस्ट्रेशन करोगे। रजिस्ट्रेशन ये किसके लिए होगा, यानी 2 घंटे 15 मिनट बाद आपको ब्रेक मिलेगी और आप दूसरे सेशन के लिए रजिस्ट्रेशन करोगे। रजिस्ट्रेशन होगा, इसमें आपका क्या होगा, मॉड्यूल 2 जो होगा वो क्या होगा, सेशन मतलब सेक्शन 3 का मॉड्यूल 2, ये छोड़ो, सेक्शन फैक्शन छोड़ो। आपको कहा गया कि जब ये आप री रजिस्ट्रेशन कर लोगे उसके बाद आपका data entry speed test start हो जाएगा, जिसमें आपको टाइपिंग करनी होगी। 15 मिनट का टाइम दिया जाएगा। 15 मिनट की टाइपिंग के सिवा आप बता दो मुझे कहाँ पे लिखा है इन्होंने कि आपका M S Excel, M S PowerPoint होगा। मुझे एक बात क्लियर कर देना, अगर कहीं पे लिखना होता तो वो क्लियर लिखते ना लिखते। अब हो सकता है टाइपिंग की स्पीड कहीं पे 20 वर्ड पर मिनट मांगे, कहीं पे 25 वर्ड पर मिनट, कहीं पे 40 वर्ड पर मिनट, कहीं पे 30 वर्ड पर मिनट, या एरर परसेंटेज में अब मान लो सबने कंप्लीट कर दिया 0% एरर के साथ, तो आपका ये हो सकता है कि जिनका 3% एरर है उनको कह दें कि इस पोस्ट के लिए एलिजिबल नहीं हो। तो आप कोशिश करेंगे कि आप लोग, जैसे कंप्यूटर का आपको पता है क्वालिफाइंग, क्वालिफाइंग इन नेचर है, लेकिन अलग-अलग पोस्ट के लिए कंप्यूटर की अलग-अलग, अ, वो हो सकता है, कट ऑफ हो सकती है। सेम चीज़ इसके लिए कि स्पीड अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग हो सकती है, जैसे पोस्टल असिस्टेंट के लिए ज़्यादा हो सकती है किसी पोस्ट के लिए। जो लोग ये बात को लेकर परेशान थे कि आपका पेपर, एक्चुअल पेपर किस प्रकार से होगा, तो सबसे पहले मैं कहूँगा कि ओलिव बोर्ड ने जो मॉक स्टार्ट करा है, ओलिव बोर्ड का मॉक आपको पता है हर वीकेंड यानी कि सैटरडे संडे आपका फ्री का मॉक होता है, आप जाके उसके लिए, अ, रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, यानी कि मॉक दे सकते हैं। उसमें आपको वो डिट्टो जो आपका मेंस का पैटर्न है उसी पैटर्न पे आपका मॉक करवा लेंगे, उसमें टाइपिंग भी होगी आपका, उसमें मैथमेटिक्स रीजनिंग का पहला 1 घंटा, दूसरा 1 घंटा आपका इंग्लिश और जीके के लिए होगा, और उसके बाद आपसे 15 मिनट वो टाइपिंग भी करवाएंगे। तो उससे आपको आइडिया लग जाएगा एग्जाम में कैसे परफॉर्म करना है और आपको आदत भी लग जाएगी, ठीक है। इसमें आपको जो मॉक होगा इसमें आपको कुछ चीज़ें मिलेंगी, जैसे कि ऑल इंडिया रैंकिंग मिल जाएगी। ऑल इंडिया रैंक आपकी कितनी आ रही है, चूँकि 10 लाख से ज़्यादा लोग अभी तक अटेम्प्ट कर चुके हैं, तो आपको अपनी रैंक का भी आइडिया लग जाएगा। आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड एनालिसिस मिल जाएगी, आपका वीक एरिया क्या है, आपका स्ट्रॉन्ग एरिया क्या है, किस सेक्शन में आप ज़्यादा टाइम लगा रहे हैं, इससे आप सीख सकते हैं कि किस सेक्शन पे आपको काम करना है, ठीक है। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप, अ, जो सैटरडे संडे का वीकेंड वाला फ्री का मॉक होता है वो आप दे सकते हैं और आप अपना कितना नंबर आ रहा है, कहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है, वो सारी चीज़ फाइंड आउट कर सकते हैं। इन्होंने सोल्यूशन भी दे रखा है, अगर कोई क्वेश्चन फंसता है तो आप मॉक देने के बाद आपको सोल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग जाके अटेम्प्ट करें। और एक चीज़ और बता दूं कि लिंक जो आपकी मॉक कैसे देना है, अगर आपको नहीं पता ओली बोर्ड का मॉक कैसे देना होता है तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दे रहा हूँ, उस पर क्लिक करके सीधे मॉक दे सकते हैं। और ये मॉक आपको जैसा कि देख पा रहे होंगे कि 18 और 19 फरवरी यानी सैटरडे और संडे दोनों का है, तो आप लोग ये मॉक देना ना भूलें। और मॉक के बाद कितना नंबर आता है, स्पीड कैसी आती है टाइपिंग में या मैथमेटिक्स में, रीजनिंग में कहाँ पे क्या प्रॉब्लम होती है, ये भी आपको ये बता देंगे कि इस सेक्शन में यहाँ प्रॉब्लम है, इस सेक्शन के इस टॉपिक में यहाँ प्रॉब्लम है, तो उस चीज़ों पे काम करना शुरू कर दें, ठीक है। बाकी मुझे लगता है कि रिलेवेंट मॉक्स में से one of the best mock इस बार का ओली बोर्ड है, ठीक है। तो आप लोग कोशिश करें कि, अ, मॉक्स जो भी दें वो रिलेवेंट मॉक दें, क्योंकि इररिलेवेंट मॉक देने से आपका कॉन्फिडेंस भी लो होता है और आपको मतलब ये भी लगता है कि तैयारी शायद नहीं पूरी है, तो रिलेवेंट मॉक दें। बाकी ज़्यादा मॉक के नंबर पे भी फोकस ना करें कि मॉक में अगर नंबर थोड़ा कम भी आ रहा है तो आप घबरा जाएं कि अरे मॉक बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया, ठीक है। तो ओली बोर्ड का मॉक दे सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, ठीक है। तब तक के लिए bye bye, take care, love you all. और cgl mains के लिए आपको यहाँ पे बहुत सारी प्लेलिस्ट दिख रही होंगी। cgl mains का 2018 से लेके 21 तक सभी 9 शिफ्ट का सोल्यूशन आपको यहाँ पे मिल जाएगा, आप जाके देखें। CGL 2022 के टीयर 1 के Solved Papers आपको मिल जाएंगे, वो भी जरूर देखें। और बहुत सारी वीडियोज़ आपको दिख रही होंगी। और बाकी चैनल पर नए होना तो यहाँ पे क्लिक करके सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, all the very best for all exams. Mock देना ना भूलें, लिंक डिस्क्रिप्शन।